Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं केंद्र सरकार की सभी महत्वपूर्ण योजनाओं के बारे में। जैसा आपको पता है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जो आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, थर्टी फर्स्ट को इंटरव्यू है और आने वाले जो भी रिज़ल्ट है उसके बाद जो भी आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा उन सब के लिए इम्पॉर्टेंट वीडियो है। और आपके आगामी परीक्षाओं में जो भी करंट से प्रश्न बनेंगे वो यहाँ से भी बन सकते हैं। यदि आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। और आप लोगों को जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर टेलीग्राम की लिंक मिलेगी। यदि किसी को पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपको वहाँ पर प्रोवाइड करी जाएगी। आप इसको सुन देख लीजिए पूरा, और इम्पॉर्टेंट है एक एक चीज़ें, थोड़ा सा जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें सिर्फ आपको उसमें यही दिया जा रहा है। वैसे तो केंद्र सरकार की योजनाएँ और भी हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है, जो पूछे जा सकते हैं, सिर्फ उसमें वही है। अक्सर कुछ ऐसी योजनाएँ होती हैं जिसको हम अक्सर न्यूज़पेपर में सुनते देखते हैं, तो वही पूछा भी जा सकता है। तो देखिए, पहला है हमारा नमामि गंगे योजना। आइए इसके बारे में जानते हैं। इसका शुभारंभ जो है 10 जुलाई 2014 को जल संसाधन मंत्रालय द्वारा किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है नमामि गंगे का? तो गंगा के संरक्षण एवं शुद्धि हेतु है। ठीक है, मतलब गंगा को के संरक्षण में उस उसके साफ सफाई से रिलेटेड है नमामि गंगे योजना। प्रधानमंत्री जनधन योजना, इससे आप सब लोग अच्छे से परिचित होंगे, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। देखिए, इसका शुभारंभ जो है 28 अगस्त 2014 को वित्त मंत्रालय द्वारा किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? सभी परिवारों में कम से कम एक बैंक खाता हो, इसका यही उद्देश्य था। 26 फरवरी 2020 तक अड़तीस दशमलव एक आठ करोड़ खाते खोले जा चुके हैं। ठीक है, मतलब 2020 तक में इतने खाते खोले जा चुके थे, लेकिन अभी और भी खुल चुके हैं। लगभग दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा तथा जो है तीस हज़ार रुपये तक का जीवन बीमा इसमें शामिल है। आप इसमें मेन मेन चीज़ें याद रखेंगे कि इसका आ, मतलब उद्देश्य क्या था इस योजना का और कब खोला गया और किस मंत्रालय द्वारा, ये चीज़ें याद रखेंगे। मेक इन इंडिया, आइए इसको जानते हैं। इसका शुभारंभ हुआ था 25 सितंबर 2014 को। उद्देश्य क्या था? तो देश में मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देना था इसका उद्देश्य। नेक्स्ट अगला है हमारा सांसद आदर्श ग्राम योजना, इसको आइए देखते हैं। इसका शुभारंभ जो है 11 अक्टूबर 2014 को जयप्रकाश नारायण के जन्मदिन पर किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या है? तो प्रत्येक सांसद द्वारा 2019 तक तीन गांव तथा वर्ष 2024 तक कुल आठ गांवों को गोद ले लेकर विकसित करना है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। मिशन इंद्रधनुष अभियान को देखते हैं कि ये क्या था। आ, मिशन इंद्रधनुष जो है शुभारंभ इसका हुआ था 25 दिसंबर 2014 को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा। देखिए, यदि आपको डेट ना भी याद रहे लेकिन ईयर याद जरूर रखिएगा कि किस ईयर में इसका जो है शुभारंभ हुआ था। उद्देश्य इसका क्या है? तो 2020 तक संपूर्ण टीकाकरण के लक्ष्य को प्राप्त करना। इस योजना के अंतर्गत सात बीमारियों, मिशन इंद्रधनुष में सात बीमारियों को कवर किया गया था टीकाकरण से, जैसे डिप्थीरिया, काली खांसी, टीटनेस, पोलियो, टीबी, खसरा और हेपेटाइटिस बी। आगे देखेंगे पहल योजना। आइए जानते हैं पहल योजना के बारे में कि ये क्या है। जो पहल योजना है इसका शुभारंभ 1 जनवरी 2015 को किया गया था, यानी नए वर्ष पर। और इसका उद्देश्य क्या है? तो एलपीजी सिलेंडर की सब्सिडी के पैसों को सीधे उपभोक्ताओं के बैंक खाते में भेजना, ठीक है। यह जो है डीबीटीएल जो है direct benefit transfer for LPG है, स्कीम भी कहलाता है। हृदय योजना को आइए देखें, हृदय योजना क्या है। इसका शुभारंभ जो हुआ था, ये हुआ था 21 जनवरी 2015 को शहरी विकास मंत्रालय द्वारा इसका जो है शुभारंभ किया गया था, ठीक है। ये हृदय का फुल फॉर्म है, आपसे इतना फुल फॉर्म नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आप ये जान लीजिए कि हृदय योजना किससे संबंधित है। तो उसका उद्देश्य क्या था कि देश के चयनित 12 शहरों की सांस्कृतिक धरोहर को फिर से जीवित करना। अगला है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। ये बहुत ही पॉपुलर है, बहुत ही पूछा भी जाता है। फीमेल कैंडिडेट इसको और अच्छे से ध्यान रखेंगी कि शुभारंभ इसका कब हुआ था, 22 जनवरी 2015 को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा। और उसका उद्देश्य क्या था, तो लैंगिक समानता को बढ़ावा देना और लिंगानुपात को बढ़ावा देना, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। अगला हमारा है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। आइए देखें इसके बारे में। इसका शुभारंभ 8 अप्रैल 2015 को हुआ था, ठीक है। और जो मुद्रा है उसका फुल फॉर्म यहाँ पे है micro units development and refinance agency, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या था, तो सूक्ष्म उद्योग के क्षेत्र के विकास के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करना एवं ऋण मतलब प्रकार शिशु, किशोर और तरुण उपलब्ध कराना। शिशु के तहत जो है पचास हजार, किशोर के तहत पाँच लाख तथा तरुण के तहत दस लाख रुपए तक के लोन देने का प्रावधान है मुद्रा योजना में। अगला है उजाला योजना। कंफ्यूज मत होइएगा, एक उज्ज्वला योजना है और ये है उजाला योजना। पहले हम उजाला योजना को देखेंगे। जो उज्ज्वला है आपका सिलेंडर से संबंधित है, गैस सिलेंडर जो है, ठीक है, जबकि ये है उजाला योजना। उजाला से लाइट का मतलब समझ में आ रहा है तो आप समझ जाइएगा। देखिए उजाला का फुल फॉर्म यहाँ पर दिया हुआ है आपका, और उद्देश्य जो है क्या है इसकी, तो बिजली की खपत को कम करना, एलईडी बल्ब का कम मूल्य में वितरण कराना। इसकी शुरुआत 1 मई 2015 को की गई थी। अगला है अटल पेंशन योजना। अटल पेंशन योजना क्या है, देखिए 9 मई 2015 को वित्त मंत्रालय द्वारा जो है इसका शुभारंभ किया गया था। इस योजना के अंतर्गत 18 से 40 वर्ष की आयु वर्ग का कोई भी व्यक्ति अपने द्वारा बैंक में जमा किए गए रुपए के आधार पर 1000 से 5000 तक का पेंशन प्राप्त कर सकता है। अगला है अमृत योजना, आइए हम जानते हैं अमृत योजना के बारे में। इसका शुभारंभ हुआ था 24 जून 2015 को, ठीक है। और ये अमृत जो है आपका, इसका फुल फॉर्म भी लिखा है, अटल मिशन है अपना। ये आपको फुल फॉर्म भले ही ना आए, लेकिन इसकी कब शुरुआत की गई थी और इसमें याद रखेंगे इसका उद्देश्य क्या है। तो इस योजना के अंतर्गत 100 स्मार्ट सिटी बनाने, 500 शहरों में आधारभूत सुविधाओं का विकास करने और 2022 तक शहरी इलाकों में सभी के लिए घर बनाने की परियोजना शामिल है। Smart city mission, smart city mission जो है क्या है इसको देखते हैं। इसका शुभारंभ 25 जून 2015 को हुआ था और इसका उद्देश्य क्या था? तो 100 शहरों का चयन कर विकास करना सिंगापुर के सहयोग से, ठीक है। अगला है प्रधानमंत्री आवास योजना को देखते हैं। 25 जून 2015 को इसका शुभारंभ हुआ था और इसका उद्देश्य क्या था? तो 2022 तक 2 करोड़ नए घरों का निर्माण करना। Digital India mission most important है। इसका शुभारंभ 2015 में 1 जुलाई को हुआ था। इसका उद्देश्य क्या है? तो सभी सरकारी सेवाओं को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जनता को उपलब्ध कराना है, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। अगला आपका दिया हुआ है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। शुभारंभ जो है 1 जुलाई 2015 को की गई थी और इसका उद्देश्य क्या है? तो किसानों को कृषि हेतु पानी उपलब्ध कराना है। स्किल इंडिया मिशन के बारे में देखते हैं, ये क्या है? तो इसका शुभारंभ 15 जुलाई 2015 को किया गया था। इसका उद्देश्य है 2022 तक जो है देश के युवाओं का कौशल विकास करना। दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, आइए इसको जानते हैं। इसका शुभारंभ 25 जुलाई 2015 को किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? सभी गांवों को का विद्युतीकरण करना, वितरण कंपनियों की वित्तीय स्थिति में सुधार एवं उचित मॉनिटरिंग करना है। अगला है आपका सागर माला परियोजना क्या है, आइए जानते हैं इसके बारे में। 31 जुलाई 2015 को इसका शुभारंभ किया गया था और उद्देश्य क्या था? तो बंदरगाहों का विकास तथा उन्हें सड़क रेल परिवहन से जोड़ना था। उदय योजना क्या है देखिए, 5 नवंबर 2015 को कोयला एवं ऊर्जा मंत्रालय द्वारा इसे शुरू किया गया था और उद्देश्य इसका क्या है? तो बिजली वितरण करने वाली कंपनियों मतलब डिस्कॉम का वित्तीय सुधार एवं घाटों से उबारना था इनको। इस योजना से जुड़ने वाला पहला राज्य झारखंड है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन क्या है देखते हैं। तो इसकी शुरुआत 22 फरवरी 2016 को की गई थी। गांव का जो है क्लस्टर आधारित विकास इसका उद्देश्य रहा है। सेतु भारतम योजना को देखते हैं क्या है। तो 4 मार्च 2016 को केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्रालय द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? तो राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे क्रॉसिंग रहित बनाने के लिए ओवर अंडर ब्रिजों का निर्माण करना है। स्टैंड अप इंडिया देखते हैं कि क्या है। देखिए, आपको इसको याद नहीं करना है, बहुत रटना नहीं है। आप जब इस वीडियो को एक से दो बार सुनेंगे, ध्यान से सुनिएगा, आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। सुनने से चीज़ें आपकी याद हो जाती हैं, ठीक है। आइए आगे देखते हैं इसके बारे में क्या है।
देखिए स्टैंड अप इंडिया जो है उसकी, का शुभारंभ पाँच अप्रैल 2016 को वित्त मंत्रालय द्वारा किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या था? तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं महिला उद्यमियों को नई कंपनियाँ स्थापित कराने हेतु तो 10 लाख से एक करोड़ तक का ऋण देना है। उड़ान योजना को आइए देखते हैं कि क्या है। जितने भी आप योजनाएँ पढ़ रही हैं टोटल केंद्र सरकार की योजनाएँ हैं। कम से कम अगर आपको इनका नाम भी याद रहा तो आप ये कर बता पाएँगे कि ये योजना जो है केंद्र सरकार की है पूरी, ठीक है। उड़ान योजना को देखिए 27 अप्रैल 2017 को हुआ था। पूरा नाम इसका उड़ान का फुल नेम क्या है? उड़े देश का आम नागरिक, देश के आम नागरिकों को सस्ती हवाई यात्रा कराना, ठीक है। इसका उद्देश्य था, आपको पता है कितना सभी लोगों ने हवाई यात्रा करी होगी। आगे खैर देखते हैं, दीक्षा पोर्टल के बारे में जानते हैं। शुभारंभ इसका हुआ था 5 सितंबर 2017 को मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा हुआ था। यह पोर्टल शिक्षक को ट्रेनिंग देने और सशक्त बनाने में सहायता करने के लिए दीक्षा जो है पोर्टल लॉन्च किया गया था। आइए नेक्स्ट देखें हम। देखिए अब यहाँ पर आपका है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। अभी आपने पहले पढ़ा था उजाला योजना, इसका शुभारंभ 2016 में हुआ था। बीपीएल परिवारों को मुफ्त में एलपीजी कनेक्शन देना, ठीक है। बिलो पॉवर्टी लाइन होता है बीपीएल का फुल फॉर्म, पता ना हो तो जान लीजिए। इस योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा बीपीएल परिवारों को प्रति कनेक्शन सोलह सौ रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। अगला है वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना को आइए देखें क्या है। तो इसका शुभारंभ 1 जनवरी 2017 को भारतीय जीवन निगम एलआईसी द्वारा किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या है? तो 60 वर्ष और इससे अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिकों को गारंटीकृत ब्याज दर पर 10 वर्षों के लिए 8% रहेगी, ठीक। अगला है दीनदयाल उपाध्याय स्पर्श योजना को देखते हैं क्या है। तो स्पर्श योजना जो स्कॉलरशिप से संबंधित है आपकी, इसका शुभारंभ 3 नवंबर 2017 को किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? तो यह छठी से नौवीं क्लास के स्कूली बच्चों को डाक टिकट संग्रह में रुचि बढ़ाने के लिए आरंभ की गई छात्रवृत्ति योजना है, ठीक। और इसका लाभ क्या मतलब किसे मिलेगा? तो अधिकतम चालीस छात्रों को कुल छः हजार रुपये प्रति वर्ष की छात्रवृत्ति मिलेगी। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को आइए देखें क्या है। तो इसका शुभारंभ इक्कीस जुलाई 2017 को हुआ था और इसका उद्देश्य क्या है? तो 60 या उससे अधिक आयु वर्ग के वरिष्ठ नागरिकों को मासिक पेंशन विकल्प चुनने का 10 वर्षों हेतु 8% की गारंटी शुदा रिटर्न करना है। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना क्या है, जिसे हम शॉर्ट में कहते हैं सौभाग्य योजना।
तो ये क्या थी? तो 25 सितंबर 2017 को विद्युत मंत्रालय द्वारा आई थी और इसका उद्देश्य क्या है? तो देश में सभी घरों का विद्युतीकरण सुनिश्चित करना है। अगला है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना या इसे आयुष्मान भारत योजना कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। जितने कैंडिडेट हैं आपके सीनियर नर्सिंग के, इनके को तो ये पता होना चाहिए। तेईस सितंबर 2018 को झारखंड की राजधानी रांची से इसका शुभारंभ किया गया था। उद्देश्य क्या है? गरीब परिवारों के लिए पाँच लाख तक का कैश रहित स्वास्थ्य सुविधा निःशुल्क उपलब्ध कराना है। अगला है, पीएम किसान सम्मान निधि क्या है? तो इसका शुभारंभ 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था। उद्देश्य क्या है? तो देश के सभी किसानों को छः हज़ार रुपये प्रत्यक्ष आय सहायता देना है। यह सहायता दो दो हज़ार रुपये की तीन समान किस्तों में किसानों के खाते में सीधे अंतरित की जाती है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना को देखें क्या है, तो इसका शुरुआत जो है पंद्रह फरवरी 2019 को किया था। योजना के पात्र कौन लोग होंगे? तो 18 से 40 वर्ष के असंगठित क्षेत्र के श्रमिक जनिक मासिक आय पंद्रह हजार रुपया या उससे कम है। लाभ क्या है, है तो 60 वर्ष की आयु होने पर तीन हजार रुपये प्रति मासिक का उन्हें पेंशन दिया जाएगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अगला दिया है प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना को देखेंगे तो इसका शुभारंभ 12 सितंबर 2019 को रांची झारखंड में हुआ था। इसका लाभ किसे मिलेगा? 60 वर्ष की आयु होने पर न्यूनतम रुपया तीन हजार प्रति माह पेंशन आएगा। योजना के पात्र कौन लोग होंगे? तो 18 वर्ष से 40 वर्ष के किसान जिनके पास दो हेक्टेयर तक की खेती की जमीन होगी। अग्निपथ योजना, इससे तो आप सब लोग बहुत परिचित होंगे, ये अभी की है, ठीक है। इसकी एक बैच भी आ गई है। योजना की घोषणा 14 जून 2022 को हुई थी। योग्यता क्या है? दसवीं और बारहवीं पास। जो आयु होगी साढ़े सत्रह वर्ष से तेईस वर्ष के लोग जो हैं इसमें शामिल होंगे युवा। इस योजना के तहत युवाओं को चार साल के लिए तीनों सेनाओं थल, जल, वायु में भर्ती किया जाएगा, जिन्हें अग्निवीर कहा जाएगा। ठीक, अग्निवीर योजना याद रखेंगे, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। चार साल पूरे होने पर अग्निवीरों को सेवा निधि पैकेज के तहत ग्यारह दशमलव सेवन वन लाख रुपए का भुगतान किया जाएगा। सेवा समाप्ति पर अग्निवीरों को सीएपीएफ एवं असम राइफल्स में दस प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। साथ ही मेरिट के आधार पर 25 प्रतिशत अग्निवीरों का चयन स्थायी रूप से किया जाएगा। आगे देखेंगे, पहले वर्ष इसके तहत जो है छियालीस हजार अग्निवीरों की भर्ती की जाएगी। आपको पता है कि ये चीज़ें हुई हैं, ठीक है, इसमें काफ़ी और आंदोलन टाइप के भी चीज़ें हुई थी। तो देखिए इसमें मैंने जितने भी इम्पोर्टेंट थे केंद्र सरकार की योजनाएं उसको कवर करने की कोशिश करी है।
जिनको इसकी ज़रूरत हो वीडियो को, आप एक से दो बार इसको सुनिए, आपको चीज़ें ऑटोमेटिक याद हो जाएंगी। यदि आप चाहते हैं कि किसी और भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो उस पर ज़रूर लेके आऊँगी। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।